दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel पे। दोस्तों, आज की बड़ी खबर, दोस्तों केंद्र सरकार यानी मोदी सरकार ने किया बहुत बड़ा ऐलान। ये आप देख रहे हैं, ये लिखा है ई श्रम कार्ड बनवाने पर मिलेंगे हर महीने पाँच सौ रुपए और कई फायदे। जी हाँ दोस्तों, ई तो ई श्रम कार्ड बनवाने पर मिलेंगे पाँच सौ रुपए और कई फायदे मिलेंगे। दोस्तों, e sharm card yojana जाने क्या है सरकार की योजना और इसके कैसे करें रजिस्ट्रेशन, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। कृषि क्षेत्र से जुड़े श्रमिक को क्या लाभ मिलेगा। यूपी में इन जिलों के किसानों ने कराया ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन। दोस्तों आपको बता दें कि ई श्रम कार्ड पर दो लाख रुपए का मिलता है बीमा। दोस्तों कौन-कौन करा सकता है ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन, और दोस्तों ई श्रम कार्ड से और भी मिलते हैं कई फायदे। दोस्तों हम आपको इस वीडियो में बताएंगे क्या-क्या फायदे मिलेंगे और ई श्रम कार्ड के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन कराना होगा। दोस्तों साथ ही बताएंगे तीन तरह के करा सकते हैं ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन। जी हाँ दोस्तों, तीन तरह से आप ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और ई श्रम कार्ड पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन के संबंध में ध्यान रखने वाली कुछ बातें भी हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपके पास ई श्रम कार्ड है तो आपको हर महीने मिलेंगे पाँच सौ रुपये। दोस्तों e sharm card yojana क्या है, यानी देश में कई श्रमिक मजदूर असंगठित क्षेत्र के श्रमिक हैं। इन श्रमिकों को सरकार की ओर से ई श्रम प्रदान की जा रही है। इस श्रम कार्ड के जरिए ये असंगठित क्षेत्र में श्रमिक मजदूरों को पाँच सौ रुपये प्रति माह दिए जाने की घोषणा की गई है। बता दें कि ई श्रम बनवाने पर आपको दो लाख रुपए का बीमा भी फ्री मिलेगा। दोस्तों आपको दो लाख रुपए का बीमा भी मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने असंगठित क्षेत्र के क-, करीब ढाई करोड़ मजदूर और करीब साठ लाख पंजीकरण मजदूरों को दिसंबर यानी इसी माह में मार्च तक पाँच सौ रुपए प्रति माह देने की घोषणा की है। दोस्तों आपको बता दें कि देश के करीब अड़तीस करोड़ श्रमिकों का रजिस्ट्रेशन ई श्रम कार्ड पर कराने का लक्ष्य है। इसमें कई तरह के यानी अब तक बारह पॉइंट बीस करोड़ से अधिक श्रमिक रजिस्टर्ड हो चुके हैं। वहीं यूपी में अभी तक इस कार्ड पोर्ट पर पच्चीस करोड़ उनासी लाख एक हजार चौरासी श्रमिकों ने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है और अब तक मार्च तक यानी अब उन्हें मार्च तक हर महीने पाँच सौ रुपये सरकार की ओर से दिए जाएंगे। ये कार्ड के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक किया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें कि कृषि क्षेत्र से जुड़े श्रमिक को होगा लाभ। यूपी में जिन लोगों के पास ई श्रम कार्ड है उन्हें सरकार यानी उन्हें सबसे अधिक एक पॉइंट चौबीस करोड़ श्रमिक कृषि क्षेत्र से जुड़े हैं। ई श्रम कार्ड पर दिए गए आंकड़ों के मुताबिक दूसरे नंबर पर हाउस होल्ड वर्कर्स हैं, जिनकी संख्या चालीस लाख चालीस लाख उनतालीस हजार एक सौ तिरपन है। वहीं निर्माण क्षेत्र से लगे श्रमिकों की संख्या चौबीस लाख बयालीस हजार अठासी है। दोस्तों आपको बता दें कि यूपी में इन जिलों के किसानों ने कराया ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन। दोस्तों ई श्रम कार्ड पर रजिस्टर कराने वाले यूपी के श्रमिकों की बात करें तो इनमें पूर्वांचल वाले सबसे आगे हैं। अब तक का कुशीनगर इसमें टॉप पर है। कुशीनगर के बाद महाराजगंज, गोरखपुर, बहराइच, सिद्धार्थनगर और गोंडा का जिला के नाम है। दोस्तों कुशीनगर जिले में नौ लाख छब्बीस हजार एक सौ छिहत्तर लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। तो वहीं महाराजगंज में नवासी लाख अट्ठाईस यानी नवासी लाख दो हजार आठ सौ उनतालीस यानी उनासी श्रमिकों ने कराया है। तो वहीं गोरखपुर में उनासी लाख नौ हजार नौ सौ पिचासी और बहराइच में तिरसठ लाख पाँच हजार पाँच सौ तेरह श्रमिक हैं। उत्तर प्रदेश की महिलाएं ई श्रम कार्ड पर रजिस्ट्रेशन कराने में पुरुषों के मुकाबले आप काफ़ी आगे हैं। ई श्रम कार्ड पर यानी 2000 यानी दिसंबर 2021 तक किए गए हैं आंकड़ों के मुताबिक ई श्रम कार्ड हासिल करने वाली महिलाओं की संख्या इक्यावन पॉइंट सत्रह फीसदी है। तो वहीं पुरुषों की संख्या अड़तालीस पॉइंट यानी तिरासी फीसदी। अगर आयु वर्ग की बात करें तो इसमें बासठ पॉइंट तिरासी फीसदी अठारह वर्ष से चालीस वर्ष की आयु के वर्ग हैं। वहीं सबसे कम उम्र पाँच पॉइंट सैंतालीस फीसदी है, सोलह से अठारह साल के श्रमिक हैं। पचास से ऊपर वालों की प्रतिशत दस पॉइंट नवासी है, तो वहीं चालीस पचास वाले का बीस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। दोस्तों आपको बता दें कि ई श्रम कार्ड पर दो लाख रुपए कैसे मिलेगा बीमा। असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले कार्ड में रजिस्टर्ड होने पर पीएम सुरक्षा बीमा योजना के तहत दो लाख रुपए का बीमा मिलता है। इसके लिए प्रीमियम देने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा विभिन्न प्रकार के सामाजिक सुरक्षा वालों का वितरण है ई श्रम कार्ड के लिए। दोस्तों सबसे पहले सरकारी योजना का लाभ ई श्रम कार्ड वालों को ही मिलेगा। कौन कौन करा सकता है ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन? कोई भी श्रमिक जो गृह आधारित कामगार, स्वनियोजित कामगार और असंगठित क्षेत्र में कार्यरत वेतन भोगी कामगार है और ई एस I C और ई पी एफ ओ का सदस्य नहीं है, उसे असंगठित कामगार कहा जाता है। दोस्तों आपको बता दें इसमें घर का नौकर, नौकरानी, काम करने वाली बाई, खाना बनाने वाली बाई, कुक, सफाई कर्मचारी, कोड गार्ड, कुली, रिक्शा चालक, ठेला, किसी भी प्रकार का सामान बेचने वाला, वेल्डर, चाट ठेला, ठेला वाला, चाय वाला, होटल के नौकर, रिप्लेसमेंट, पूछताछ करने वाले clerk, operator, salesman, helper, auto चालक, ड्राइवर, पंचर बनाने वाला, ट्यूब यानी ब्यूटी पार्लर की वर्कर, नाई, मोची, दर्जी, बढ़ई, प्लम्बर, इलेक्ट्रॉनिशियन, पुताई वाला, पेंटर, टाइल्स वाला, वेल्डिंग वाला, खेती वाले मजदूर, नरेगा मजदूर, ईंट भट्टे में काम करने वाले मजदूर, पत्थर तोड़ने वाले खदान मजदूर, फाइल्स बिलीसन वाला, मूर्ति बनाने वाला, मछुआरा, चारगाह, डेयरी वाले, सभी पशु चालक, पेपर वाला, जो कैटरिंग डिलीवरी वाला, बॉय, अमेज रिप्लाइटमेंट में डिलीवरी वाला, पुकर वाला, नर्स, वायलमोन, इस सभी इस योजना में सहायक हो सकते हैं। दोस्तों, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायक, आशा योगी यानी सभी तरह के व्यक्ति ई श्रम कार्ड के लिए पंजीकृत करा सकते हैं। दोस्तों, ई श्रम कार्ड और भी मिलते हैं फायदे, यानी ई श्रम कार्ड से और भी फायदे मिलते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि ई श्रम कार्ड बनवाने से आपको ई श्रम की सभी योजनाओं का लाभ, जैसे बच्चों को छात्रवृत्ति, मुफ्त साइकिल, मुफ्त सिलाई मशीन, आने अपने काम के लिए मुफ्त उपकरण आदि लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। आगे ई श्रम कार्ड को राशन कार्ड से लिंक किया जा, जा सकेगा। इससे देश में कामगार श्रमिकों को सस्ता राशन का यानी सस्ता राशन भी उपलब्ध हो सकेगा। दोस्तों, आपको बता दें कि ई श्रम कार्ड के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन कराएं। कामगार श्रमिक मजदूर को ई श्रम कार्ड के रजिस्ट्रेशन के लिए आधार कार्ड, मोबाइल नंबर जो आधार से लिंक होना चाहिए। यदि किसी कामगार के पास लिंक मोबाइल नंबर नहीं है तो वह निकटतम सीएससी पर जाकर बायोटिक के पंजीकरण के माध्यम से पंजीकरण करा सकता है। इसमें रजिस्ट्रेशन के लिए कोई शुल्क देना नहीं होगा, ये निःशुल्क है। दोस्तों, अगर आपके पास ई श्रम कार्ड है तो आपको हर महीने पाँच सौ रुपये मिलेंगे और जितनी भी योजना सरकार चलाएगी उसका लाभ सबसे पहले मिलेगा। दोस्तों, तीन तरह से करा सकते हैं ई श्रम कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ई श्रम कार्ड के लिए तीन तरह से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। दोस्तों, ई श्रम कार्ड पर आप जाकर e Shram dot government dot in के माध्यम से सेल्फ रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। समान सेवा केंद्र से माध्यम से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जिला उप जिला में राज्य सरकार के क्षेत्रीय कार्यकालों द्वारा भी आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जनसेवा केंद्र पर जाकर भी आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ई श्रम कार्ड पर रजिस्ट्रेशन के संबंध में ध्यान देने वाली बातें। दोस्तों, आपको बता दें कि ई श्रम कार्ड पर रजिस्ट्रेशन कराने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान में जरूरी रखना है, जो इस प्रकार है। दोस्तों, कामगार की उम्र 16 से ऊपर और 60 साल के नीचे होनी चाहिए। कामगार इनकम टैक्स का भुगतान ना करता हो। इसका मतलब यह है कि अगर कामगार टैक्स बेयर में हो तो पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन का हकदार नहीं है। वहीं कामगार ईपीएफओ और ईएसआईसी का सदस्य है तो भी वह पोर्ट पर रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकता है। दोस्तों, अगर आप अपनी कृषि भूमि, अन्य संपत्ति, पुराने ट्रैक्टर, कृषि उपकरण, दुधारू मेधावी हैं, पशुपालन है, बेचने में इच्छुक हैं और चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा खरीदार इसके संपर्क करें और आपको अपनी वस्तु का अधिकतम मूल्य मिले तो आपकी बिकाऊ वस्तु की पोस्ट ट्रैक्टर जैक्सन पर निःशुल्क करें और ट्रैक्टर जैक्सन के खास ऑफर का जमकर फायदा उठाएं। दो, दोस्तों, अगर आपके पास ई श्रम कार्ड है तो इन सभी योजनाओं का लाभ मिलेगा और हर महीने सरकार की तरफ से आपको मार्च तक पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। रोजाना सरकारी योजनाओं की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आपने अपना कीमती समय दिया इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।